कर दे। तो अपन आज क्या सीखने वाले बबलू भाई? FOC कैसे यूज करते हैं, राइट? हाँ या ना, ये तो बता दो।
जी जी सर।
ठीक है, तो FOC क्या है सबसे पहले देखो, option chain है जिसमें हमको डेटा देखने को मिलता है सारा का सारा ऑप्शन का, जो भी ट्रेडिंग होती है, Put का, कॉल का, ये सब तो आपको पता है।
Yes sir.
इस पर्टिकुलर option chain को कैसे यूज करके ट्रेड कर सकते हैं हम लोग, सबसे पहले ये जानेंगे। इसके फीचर तो पता है, सेम वही है, रिवर्सल से यहाँ LTP price, change points, volume, open interest, open interest change. हम लोग क्या सिनेरियो देखते हैं, सिनेरियो देख के ट्रेड करते हैं, यही करते हैं हम लोग।
Yes sir.
Scenario के साथ साथ हम लोग क्या देखते हैं, ओपन इंटरेस्ट का डेटा जहाँ पर ज़्यादा होता है उसके अकॉर्डिंग हम लोग रिवर्सल प्लान करते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले एक स्पेशल फीचर क्या दे दिया है, ग्रीन कलर।
Right.
यहाँ से देखो आप नीचे, ये पुट का सेक्शन है और ये कॉल का सेक्शन है, इतना तो पता है, है ना। तो यहाँ पर पुट के सेक्शन में किस तरफ की किस स्ट्राइक प्राइस से ओपन इंटरेस्ट अगर कंपेयर करें कॉल साइड से ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपको ग्रीन कलर देखने को मिलता है डायरेक्टली।
Yes sir.
मतलब रिवर्सल की पॉसिबिलिटी कहाँ से है, ग्रीन कलर जहाँ से शुरू हुआ है उस स्ट्राइक प्राइस से रिवर्सल की पॉसिबिलिटी है, सही है।
जी सर जी सर।
सही है।
अब देखो अभी अपने को ट्रेड कैसे करना है वो भी समझ जाओगे। सबसे पहले हमने रिवर्सल देख लिया कि छब्बीस एक सौ तीस और यहाँ ऊपर देखेंगे तो छब्बीस दो सौ चौंतीस से क्या हो सकता है, मार्केट नीचे रिवर्स
छब्बीस दो सौ चौंतीस। रिवर्स।
रिवर्स।
हो सकता है। जैसा कि हमने कल देखा था कि छब्बीस दो सौ चौंतीस के पास जब मार्केट गया ऊपर तो क्या हुआ, यहाँ से रिवर्स हो गया। मतलब हमको क्या देखने को मिला, जहां पर ग्रीन कलर है कॉल साइड, वो रेजिस्टेंस की लाइन है और पुट साइड में सपोर्ट की लाइन है।
सपोर्ट।
तो ये रिवर्सल की पॉसिबिलिटी दिख गई हमको डायरेक्टली ग्रीन कलर में। कुछ भी नहीं देखना है, ग्रीन कलर देखना है दोनों तरफ, वहां पर क्या खींचनी है एक एक लाइन। जैसे छब्बीस एक सौ तीस में एक लाइन खींच दी, छब्बीस दो सौ चौंतीस पे एक लाइन खींच दी। कुछ देखने की जरूरत पड़ी, कुछ भी नहीं देखा हमने, सिर्फ हमने एक सपोर्ट खींचा और एक रेजिस्टेंस खींचा। अभी हमने सिनेरियो भी नहीं देखे, शॉर्टकट तरीका मतलब ही बता रहा हूँ FOC को कैसे यूज कर सकते हैं अपन। अब यहाँ पर देखो अपन ने रिवर्सल तो देख लिया कि दो सौ चौंतीस से हमको पुट लेना है और छब्बीस एक सौ तीस से कॉल खरीदना है। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है कि जब हम कॉल या पुट खरीदेंगे तो हम कोई स्ट्राइक प्राइस चूज करेंगे, हो सकता है पचास point in the money, सौ पॉइंट इन द मनी, तो ये इन द मनी हो गया नीचे का एरिया, और इस तरफ पुट के लिए इन द मनी हो गया, राइट।
राइट।
अब देखो अब हमको खरीदना है मान लो दो सौ चौंतीस से पुट, तो हम यहाँ पर पुट साइड, पुट खरीदने के लिए पुट साइड की कोई भी स्ट्राइक प्राइस को चूज कर सकते हैं, इतनी सारी है जो, और हर स्ट्राइक प्राइस में क्या प्रीमियम चल रहा है वो हमको दिखाई दे रहा है। जैसे छब्बीस दो सौ, अब हमको देखो ये रेजिस्टेंस है, इसको अच्छे से देखो, ये रेजिस्टेंस है, हमने एक लाइन खींची और हम लोग मार्केट अभी चल रहा था कहाँ, यहाँ चल रहा है एक सौ सत्तर पे, और हमने क्या खींच दी एक लाइन यहाँ पे कि जैसे ही दो सौ चौंतीस के पास आएगा हम यहाँ से क्या खरीदेंगे, पुट खरीदेंगे।
पुट खरीदेंगे।
अब पुट खरीदेंगे हम, यहाँ पर हम इंतजार कर रहे हैं कि मार्केट आएगा तो पुट खरीदेंगे और उसी समय ऑर्डर भी एग्जीक्यूट करेंगे। तो अब इस चीज़ का एक और समाधान है अपने पास, अपन पहले से ये निकाल सकते हैं कि यहाँ पर जब मार्केट आएगा तो उसका प्रीमियम कितना रहेगा, जो भी स्ट्राइक प्राइस आप लेना चाहते हो।
यस।
आप पुट खरीदोगे ना यहाँ से, तो पुट के लिए आप कौन सा सेक्शन देखोगे, ये वाला।
है ना। रेजिस्टेंस यहाँ से निकाल लिया कि 234 रेजिस्टेंस है। अब अपने को पुट का सेक्शन देखना है कि अपने को जब पुट खरीदनी है तो 26, 200, 250, 150, ओटीएम हो चाहे इन द मनी, कोई भी स्ट्राइक प्राइस कुछ ना कुछ आप चूज करोगे अपने हिसाब से। Mostly in the Money preferable होती है क्योंकि इन द मनी में अपना डिके कम होता है, प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है, राइट।
Yes. राइट.
तो अपन 50 पॉइंट मान लो इन द मनी सोच लिए कि छब्बीस दो सौ का पुट हमको खरीदना है, कब? जब मार्केट 234 जाएगा, है ना, ये हमने डिसाइड कर लिया। तो छब्बीस दो सौ का पुट अभी कितने का चल रहा है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, कितने का चल रहा है? वन वन
Yes, one one
One
जीरो, एक सौ दस,
zero.
one zero.
एक सौ दस रुपए का। तो अब अपने को क्या करना है, इसी पुट को अपने को खरीदना है कब? जब मार्केट 234 पे पहुंचेगा, मतलब इस रेजिस्टेंस के पास। तो हमको लिमिट प्राइस तो पता नहीं है कि कितने का होगा वो, तो अब हमको इस, इसका समाधान क्या मिल गया, उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के सामने आपको ये लिख के आएगा कि प्रीमियम में रिवर्सल कितने से आएगा, मतलब इस 84 से जी 110 चल रहा है अभी फिलहाल इसका एलटीपी, जब ये 84 पहुंचेगा तब मार्केट क्या होगा, वापस नीचे आ जाएगा और यहीं से मार्केट का प्रीमियम इंक्रीज होना चालू हो जाएगा 84 से। तो हमने क्या डिसाइड किया कि हमको यहाँ पर पुट खरीदना था इस रेजिस्टेंस से, तो हम इंतजार करने की जगह क्या कर सकते हैं, अब लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं। कितने का? 84 रुपीज़ का।
Eighty
तो 84 का लिमिट ऑर्डर लगा के छोड़ दो, जैसे ही मार्केट 234 जाएगा तो ये छब्बीस दो सौ का प्राइस कहाँ पहुँच जाएगा, 84 रुपीज़ पहुँच जाएगा और आपका जो ट्रेड है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा।
eighty four.
मतलब हम पहले से क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं, ये हमको फायदा मिल गया। और ये लिमिट ऑर्डर पूरी तरह से बढ़िया काम कर रही है, तो अपन टेस्टिंग कर ही लिए हैं, है ना। दो तीन स्क्रीनशॉट बोलो तो फिर दिखा देंगे अभी अपन।
Yes.
अब वैसे ही सेम चीज देखो, आपने को क्या करना है, 130 पर जब मार्केट जाएगा, राइट, तो 130 पर जब जाएगा तब कितना प्राइस होगा वो हमको कॉल साइड में देखने मिलेगा।
Right.
पर यहाँ पर याद रखो ये इमीडिएट बॉटम और इमीडिएट टॉप के रिवर्सल हैं। जैसे अभी मार्केट मान लो 234 पर जब चल रहा होगा उस समय जब इस कॉल साइड का रिवर्सल दिखाएगा तो वो 176 का रिवर्सल दिखाएगा। कहाँ का? 176 का। जैसे मार्केट अब 234 गया, हमने एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर दी, ठीक है। अब मार्केट जब नीचे आएगा तो ये पहले इसके पास जो भी सपोर्ट पड़ेगा वहां पे रुकेगा, तो ये 176 क्या आ रहा है हमारा सपोर्ट आ रहा है, राइट।
राइट.
176 जब आएगा मार्केट तो ये हमारा सपोर्ट है, तो 176 के समय क्या प्रीमियम होगा कॉल खरीदने के लिए हर स्ट्राइक प्राइस का, वो हमको इस साइड देखने को मिल रहा है। मतलब जब 176, लेकिन 176 से हम क्या कॉल खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते।
Nine.
तो हम वेट कर सकते हैं कि मार्केट अगर और नीचे जाए 130, तो उसके समय, उस समय जो रिवर्सल आएगा उससे हम ट्रेड कर ले। तो हमारे रिवर्सल जो है अगले डाइवर्जन के अकॉर्डिंग ये दिए हुए हैं, मतलब अभी जहां भी खड़ा है मार्केट उसके बाद ऊपर या नीचे जो भी डाइवर्जन पड़ेगा, जो भी पहले पड़ेगा उसके अकॉर्डिंग क्या दिए हैं, ये प्रीमियम दिए हैं।
Reverse.
तो देखो हर डाइवर्जन कभी ना कभी थोड़ा बहुत कोशिश करता है रोकने का मार्केट को, ये हमको पता है। तो उस पर्टिकुलर डाइवर्जन पर, ये रिस्की डाइवर्जन है, लेकिन यहाँ से रिवर्सल की ट्रेड हम नहीं लेते। हम कब लेते हैं? जब यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा हो या सेफ ट्रेड हो, तब हम लोग लेने की कोशिश करते हैं, है ना।
Yes.
तो अब यहाँ पर ये वाला डाइवर्जन अगर काम किया तो तो जो ये कॉल है मार्केट का जो रिवर्सल है छब्बीस दो सौ या डेढ़ सौ, कोई भी स्ट्राइक प्राइस का कॉल किस प्रीमियम से ऊपर जाएगा वो हमको यहाँ पर दिया हुआ है लेफ्ट साइड में। ये कॉल का सेक्शन है। अभी करेंटली कितना चल रहा है? 170। मान लो अभी 234 पे मार्केट हम मान लेते हैं, 234 से नीचे गिर रहा है, वहीं से हमने ट्रेड ली थी, राइट।
यस।
अब 234 से जब मार्केट गिरना चालू होगा तो ये चौरासी रुपए में हमने एज्यूम कर लिया, जब मार्केट दो सौ चौंतीस जाएगा तो ये कितने का होगा पुट, चौरासी रुपए का। तो अब चौरासी रुपए का हमने यहाँ एक पुट खरीदा तो ये इसका प्रीमियम बढ़ना चालू होगा। अब बात आती है टारगेट की। अब ये समझ गए ना पुट कब खरीदना है, हमको रेजिस्टेंस जो मिलेगा उससे पुट खरीदना है और उसकी एलटीपी यहाँ दी है, और सपोर्ट से खरीदना है कॉल जिसकी एलटीपी और रिवर्सल यहाँ दिए हुए हैं, राइट।
Right.
लेकिन ये इमीडिएट वाले दिए हुए हैं, इसको देख के आप सिर्फ ये नहीं सोच सकते कि यही रिवर्सल है, आपको ये भी देखना है कि आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस कौन सा है। जैसे मैं अभी 130 को सपोर्ट मान रहा हूँ कि 130 तक मार्केट गिर सकता है, तो मैं अभी मार्केट अगर 234 से मैं पुट खरीदूंगा तो 84 का पहला टारगेट तो मेरा कब आ जाएगा, जब मार्केट में ये पर्टिकुलर एलटीपी नीचे जाके इस, इस एलटीपी के पास पहुंचेगा, ठीक है, क्लियर। अभी ये पास दिया है क्योंकि अपन बंद मार्केट में सिर्फ समझा रहे हैं, जब लाइव मार्केट में देखेंगे तो इसमें अलग तरीके से समझ में आ जाएगा, है ना, क्योंकि अभी तो क्लोजिंग कहीं और हुई है, उसके अकॉर्डिंग ये डेटा दिखा रहा है। अभी जैसे क्लोजिंग कहाँ दिखा रही है मार्केट की, यहाँ देखो 176 के पास है, है ना। 176 से समझो आसान हो जाएगा आपके लिए। अभी मार्केट कितने पे खड़ा हुआ है, क्यों बबलू जी, 176।
हाँ सर।
176 भी अपने आप में एक रिवर्सल है,
बिल्कुल है सर।
लेकिन ये रिवर्सल हम लेते नहीं है, सिंपल सी बात है, है ना, क्योंकि ये क्रॉसओवर नहीं है।
ये सिर्फ इमीडिएट रिवर्सल
हाँ, तो ये हम लेंगे नहीं, बट यहाँ पे ये भी एक रिवर्सल है। तो अगर मार्केट यहीं से रिवर्स हो जाए तो वो किस प्रीमियम से होगा ये हमको दिखाई दे रहा है। अभी एलटीपी कितनी चल रही है, 141, और रिवर्सल कितना दिखा रहा है, वही दिखा रहा है, मतलब वही रिवर्सल दिखा रहा है, वही एलटीपी, मतलब मार्केट कहाँ खड़ा है, इमीडिएट बॉटम अपने रिवर्सल के पास खड़ा है, और उसी के अकॉर्डिंग मार्केट अगर यहाँ से ऊपर गया तो इस प्रीमियम से जाएगा, ये हमको देखने को मिल रहा है।
है। यस। एक सौ चालीस।
बट ये ट्रेड क्या हम कर सकते हैं, नहीं। इसका यूज कैसे करना है, जब ग्रीन वाले एरिया के पास रेजिस्टेंस या सपोर्ट मिले, या फिर सेफ ट्रेड जो हम लोग अपनी क्लासेस में सीखने वाले हैं, तो सेफ ट्रेड के समय अगर वो डाइवर्जन पे कोई रिवर्सल दिखे तो हम लोग क्या करने वाले हैं, <coughs> उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करने वाले हैं।
नहीं।
जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं एक और, ये सपोर्ट का एरिया होता है, इतना पता है, यहाँ से पुट से सपोर्ट निकालते हैं और कॉल से रेजिस्टेंस। हम लोग वॉल्यूम को भी सपोर्ट रेजिस्टेंस मानते हैं अगर स्ट्रांग है तो। मान लो ये वॉल्यूम स्ट्रांग होता और सुबह सुबह ये डब्ल्यूटीटी होता, तो हमको क्या मालूम है कि ये सपोर्ट एक सेफ ट्रेड है, राइट।
Yes sir.
तो उस समय यहाँ पे क्रॉसओवर ना भी हो, मतलब ग्रीन कलर ना भी हो, तो भी हम लोग कॉल की ट्रेड ले लेते हैं।
Yes sir.
तो अब 176 पे मार्केट खड़ा है और एक सेफ ट्रेड हमको मिल गई हमारे सिनेरियो के अकॉर्डिंग, तो भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से कॉल ले सकते हैं। अब कॉल खरीदेंगे तो क्या देखेंगे, ये कॉल की स्ट्राइक प्राइस यही है, इस तरफ का डेटा देखेंगे, यहाँ पर कॉल के प्रीमियम चल रहा है, एलटीपी क्या चल रही है वो दिख रहा है, और रिवर्सल का जो प्रीमियम है उसी समय वो क्या चल रहा है वो ये दिखाई दे रहा है।
Yes.
मतलब अगर अपन एट ए टाइम देखें तो मार्केट रिवर्सल पर खड़ा है, ये हमको दिख गया। क्यों? क्योंकि एलटीपी और एलटीपी रिवर्सल क्या है, सेम चल रहे हैं। मतलब ये क्या हुआ, एक रिवर्सल हुआ। लेकिन अगर ये रिस्की है कि सेफ, वो हमको जानना जरूरी है। अगर सेफ है तो ले लेंगे, ग्रीन एरिया पे बन रहा है तो भी ले लेंगे। अभी समझ में आ गया?
Yes sir.
ट्रेड हर ट्रेड को नहीं करना है कि ये रिवर्सल आ गया है तो हम ले लिए। हर ट्रेड को करोगे तो कुछ ना कुछ ट्रेड में क्योंकि चेंजेस आएंगे। मार्केट मान लो गिर तो यहाँ तक सकता है ना, हमको पता है ना, तो क्या होगा अगर ये गिर यहाँ तक सकता है तो जो ये प्रीमियम यहाँ पर दिखा रहे हैं रिवर्सल, ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। ये अपने को देखने को मिलेगा। कैसे डिक्रीज हो जाएगा, जैसे अभी देखोगे तो ये 170 169 मतलब रिवर्सल के प्राइस पे ही खड़ा है प्रीमियम में, तो ये ऑटोमेटिक 20 से 25 रुपए डाउन दिखाना चालू कर देगा आपको, और वो आपका होगा असली रिवर्सल।
Yes sir.
क्यों? क्योंकि वो ग्रीन कलर के एरिया के पास बन रहा होगा उस समय, है ना।
Yes sir.
अभी समझ गए रिवर्सल की ट्रेड का लॉजिक? फिर से रिपीट कर दूं, ट्रेड कब करना है हमने उसके लिए अपने हल्ला कहाँ से आ रहा, आप माइक बंद कर लो, इसलिए अनम्यूट थोड़ी कराया था, है ना। हमने यहाँ पर क्या देखा कि जो ग्रीन एरिया है, और उसके अलावा हम अपनी थ्योरी जो सीखे हैं वो अभी मैं थ्योरी के हिसाब से बाद में बता दूंगा, है ना। हमारे थ्योरी के हिसाब से, हमारे थ्योरी के हिसाब से क्या हम लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस निकालते हैं, हमारी 4.5.0 यूज करते हैं ना, तो उन रेजिस्टेंस के या सपोर्ट के पास जब मार्केट आएगा उस समय जो रिवर्सल होंगे वो हम ट्रेड कर सकते हैं। अभी समझ गए ना, अपने को अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस चाहिए ट्रेड करने के लिए। ऐसा नहीं कि रिवर्सल आ गया तो अपने ट्रेड मार दी सिर्फ। हमने जो सीखा है मार्केट कहाँ से रिवर्स होता है, कि हमारा एक सपोर्ट आया 5.0 आ गया तो हमने एक घंटे के अंदर आता तो हम कॉल की ट्रेड लेते हैं, लेते हैं ना, यही करते हैं।
Yes sir.
तो उस समय प्रीमियम का रिवर्सल क्या है वो देख के हम लोग यहाँ पर लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं। अब उसके समय की एक कहानी और बताता हूँ। जैसे ये सपोर्ट आया मान लो एक अपना 5.0, ठीक है, यहाँ से कॉल खरीदा और वो सत्तर रुपए का ये प्रीमियम दिखा रहा था, इस तरफ का देख लेते एक सौ चालीस रुपए का प्रीमियम दिखा रहा है ये, है ना।
Yes sir.
पर एक आध कैंडल नीचे क्लोज हो गई तो ये भी हो सकता है मार्केट को ये लगे कि ये नीचे का डाइवर्जेंस रिवर्स होगा, तो ये वाला एलटीपी ऑटोमेटिक कितना दिखाने लगेगा आपको, 115, 120, चेंज हो जाएगा।
Yes sir. Change हो जाएगा।
किसके अकॉर्डिंग दिखाएगा अब ये अगला डाइवर्जन जो आने वाला है उसके सपोर्ट के अकॉर्डिंग ये प्रीमियम दिखाने लगेगा। पर हमको ये ट्रेड जो है 140 से ही मारनी है। अब आया समझ में क्यों? क्योंकि ये हमारी रिवर्सल की ट्रेड है और इस समय का जो प्रीमियम रिवर्सल था वो कितना था, 140, मतलब जो पहले हमको दिखा रहा था वो ही है। और उसका यूज कब करना है, जब हमारा प्रॉपर रिवर्सल है तो उसी प्रीमियम का हम यूज़ करेंगे और उसी पे स्टॉप लॉस लगाएंगे। और टारगेट क्या होगा आपको पता ही है, जब अगले वाले का लिमिट ऑर्डर आएगा तब तक हम उसको ट्रेड को कंटिन्यू कर सकते हैं।
अंदर
<coughs> अभी फीचर समझ में आ गया एलटीपी रिवर्सल जो कंफ्यूज कर रहा था। उसके अलावा आपको दिखेगा यहाँ एमएमआई। एमएमआई क्या है, अपन एक मेरा इंडेक्स निकाला जिसमें हम लोग आईवी और डेल्टा के अकॉर्डिंग मार्केट का सेंटीमेंट देखते हैं कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। हम लोग यहाँ पर क्या देखते हैं, अगर आईवी पॉजिटिव है किसी साइड की ज़्यादा है तो उस साइड का मार्केट क्या होता है, सेंटीमेंट होता है, मार्केट उस साइड जा सकता है। डेल्टा जिस साइड का कम होता है मार्केट उस साइड जा सकता है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, डाउन, मतलब मार्केट कहाँ जा सकता है, नीचे। इसका मतलब है डेल्टा कहाँ का कम होगा, पुट साइड का कम होगा, इसलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डाउन लिखा हुआ है।
Down.
अभी यहाँ पर डेल्टा को चेक करते हैं हम, एट द मनी के डेल्टा देखना है हमको, याद रखना है ना। एट द मनी पे हम डेल्टा देखते हैं कितना दिखा रहा है, चार और तीन इतना ही दिखा रहा है। और इस तरफ वही चीज देखेंगे तो देखो छः और पाँच, मतलब डेल्टा कहाँ का कम है, पुट साइड का, इसीलिए हमको क्या दिखा रहा है, मार्केट डाउन सेंटीमेंट दिखा रहा है।
Yes sir. Side. Down.
आईवी किस साइड का ज्यादा होगा, कॉल साइड का, इसीलिए क्या दिखा रहा है, अप सेंटीमेंट। तो आईवी चेक करो यहाँ पर तो कितना दिखा रहा है हमको, नौ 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 दिखा रहा है। यहाँ पर देखोगे nine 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 ten दिखा रहा है। तो यहाँ पर आईवी किसकी ज्यादा हो गई, थोड़ी सी ज्यादा है, पर किसकी ज्यादा है, पुट साइड। अरे ये अभी भी नहीं सुधारा इनने, ये उल्टा लिखा हुआ है, इस पर ध्यान मत देना। आईवी जिस तरफ की ज्यादा होगी उस तरफ का क्या होगा, सेंटीमेंट। ये अभी भी नहीं सुधरा आई थिंक। यहाँ नाइन फोर फाइव सिक्स, इनका टोटल जो है वो ज़्यादा आएगा ना, इसका क्यों ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो आईवी जिस तरफ की ज़्यादा होती है उस तरफ का सेंटीमेंट होता है, और डेल्टा जिस तरफ का कम होता है उस तरफ का मार्केट होता है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, एमएमआई। साथ में डायरेक्टली पीसीआर देखने का ऑप्शन मिला है। पीसीआर क्या है, पुट कॉल रेशियो होता है, सभी को पता है। पुट और कॉल के टोटल ओपन इंटरेस्ट को हम डिवाइड करते हैं तो हमको एक रेशियो मिलता है। अगर ये एक से ऊपर होता है तो बुलिश मार्केट होता है, एक से नीचे होता है तो बेरिश होता है। इसकी एक रेंज भी है, एक से लेके एक दशमलव तीन तक बुलिश होता है और जीरो पॉइंट सेवन से एक तक बियरिश होता है। इसके ऊपर ओवरबॉट और ओवरसोल्ड जोन आ जाते हैं, राइट। तो हमने ये अपन क्या कर दिया यहाँ पर डायरेक्टली लगा दिए देखने के लिए। तो अभी समझ गए अपने को क्या क्या फीचर यहाँ मिल रहा है। एमएमआई डायरेक्ट मिल गया, ओपन इंटरेस्ट जो हम लोग देखते थे कहाँ का ज़्यादा होगा, ध्यान नहीं जा रहा, तो डायरेक्टली ग्रीन कलर है मतलब ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है। अब इसको चेक भी कर लो, कितना लिखा है, फोर्टी, फोर्टी एट, और इस तरफ कितना लिखा हुआ है, थर्टी सिक्स, मतलब ये क्या है, ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पर ग्रीन कलर है।
Forty eight. Thirty six.
अब यहाँ रेड क्यों है, क्योंकि यहाँ का कम होगा। कितना लिखा हुआ है यहाँ,
One fifty three.
वन फिफ्टी थ्री, एक लाख तिरपन हजार, यहाँ वन सिक्सटी नाइन, मतलब कॉल साइड का ज़्यादा है।
ज़्यादा।
तो जिस तरफ का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होगा उस तरफ से रिवर्सल आने की पॉसिबिलिटी होती है, क्योंकि हम ओपन इंटरेस्ट को क्या देखते हैं, एज अ सेलर पर्सपेक्टिव से देखते हैं। तो जहाँ का ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होता है वो मार्केट में सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम करते हैं। हाईएस्ट जो है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होता है, ये भी हमको पता है, और बाकी जगह ज़्यादा है तो वो एक नॉर्मल रेजिस्टेंस सपोर्ट वो भी काम करते हैं और वहाँ से भी रिवर्सल आते हैं। तो ये हमको डायरेक्टली वहाँ क्या मिल गया, ग्रीन कलर, मतलब वो एरिया एक रिवर्सल रूप में काम कर सकता है। <coughs> अभी क्लियर?
Yes sir.
कोई डाउट? एलटीपी रिवर्सल कैसे देखना है ये भी समझ गए?
Yes sir.
चलो रिपीट करो एक बार, करो रिपीट फटाक से।
सबसे पहले तो हमको हमारा रिवर्सल देखना है कि हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ है, जो जो हमने सीखा है उसके हिसाब से फोर पॉइंट जीरो के हिसाब से।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
सबसे पहले हमने हमारा पहला रिवर्सल देखा है, छब्बीस हजार एक सौ पचास पे हमारा सपोर्ट बन रहा है।
ठीक है,
छब्बीस हजार एक सौ तीस, जब मार्केट छब्बीस हजार एक सौ तीस आएगा जब हमको कॉल खरीदना है। फॉर एग्जाम्पल छब्बीस हजार सौ का हमको कॉल खरीदना है, तो हम उसके प्रीमियम चेक करेंगे कि उसका प्रीमियम कितना आ रहा है।
हाँ, ठीक है,
छब्बीस हजार एक सौ सैंतीस पे जब मार्केट आएगा, जब मार्केट का प्रीमियम होना चाहिए दो सौ तीन रुपए का। तो क्या हमको एट the time मार्केट दो सौ तीन पे मिल रहा है क्या?
मतलब हमको, हाँ, हमको जब राइट, हाँ बस, तो हमको क्या देखना है, हमारा पर्टिकुलर सपोर्ट और साथ में एलटीपी प्राइस मैच करना चाहिए, तो हम लोग उस ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं।
मैच करना है, कर सकते हैं।
तो हमको क्या फ़ायदा मिला, हमको पहले से लिमिट ऑर्डर पता है मार्केट में एग्जीक्यूट करने के लिए, ये फ़ायदा मिल गया।
यस सर।
अब पहले जो टेंशन होती थी कि यार कितने का होगा, पहले से लगा सकते हैं क्या, वो दिक्कत खत्म। अगर कोई चेंजेस आते हैं तो भी मार्केट में ये रिवर्सल काम करेंगे। मतलब अब यहाँ पे ये होगा 203 200 दिखाने लगा, 204 5 दिखाने लगा, तो भी आप क्या कर सकते हो, अगर ये रिवर्सल थोड़ा ऊपर शिफ्ट हुआ, मान लो 5 हुआ 6 हुआ, तो आप लिमिट ऑर्डर को 205 206 कर दो।
करेंगे। और किसी
लेकिन अगर नीचे शिफ्ट हुआ 200 हो गया, तो भी हम लिमिट ऑर्डर 203 का ही रखेंगे जो पहले दिखाया है।
और लिमिट ऑर्डर लगाने का बेनिफिट एक ये भी है कि अगर हमने लिमिट ऑर्डर लगाया है और किसी वजह से हमारा मार्केट में चेंजेस हुए हैं तो वो हमको एग्जिट करने का मौका देगा।
ठीक है, हाँ, और अगर ये बहुत ज़्यादा चेंज हो गया 20 से 25 रुपए, इसका मतलब है वो अगले डाइवर्जन का रिवर्सल दिखा रहा है, ये नहीं दिखा रहा कि वहां से रिवर्स होगा। अगले डाइवर्जन का रिवर्सल मतलब जो हम सोच रहे थे कि ये 130 से रिवर्स होगा, तो 130 से ना दिखा के क्या दिखा रहा है, अब छब्बीस हजार बयासी से होगा तो कितने का होगा वो हमको ये दिखाएगा।
यस सर। वो बता रहा हूँ।
पर अगर आपके मन में चल रहा है कि नहीं 130 से रिवर्सल हो गई, अभी ग्रीन कलर है, हमारा सपोर्ट है, ये नहीं टूटेगा, तो अपन क्या करेंगे, इसी पर्टिकुलर वैल्यू से कॉल खरीद सकते हैं।
बिल्कुल सर।
मतलब पहले जो वैल्यू आई है उसकी लाइन खींच लो, वो इमीडिएट जो हमारा सपोर्ट था, जो हम जहां से ट्रेड लेने वाले थे, उसी की वैल्यू दिखा रही है। चेंज हुआ तो वो अगले डाइवर्जन के अकॉर्डिंग दिखाएगी कि अब इस डाइवर्जन से ना होके अगर इस डाइवर्जन से रिवर्सल आएगा तो कॉल कितने का होगा वो चेंज होके यहाँ पर दिखा देगा, है ना।
बताएगा।
मतलब सिंपल रूप में है, जो लोग सोच रहे हैं सर चेंज हो रहा है, तो वो चेंज इसलिए हो रहा है क्योंकि वो डाइवर्जन चेंज हो रहा है, और थोड़ा बहुत जो फ्लक्चुएशन है उसको अवॉइड कर सकते हैं दो तीन रुपए का, और जो लिमिट ऑर्डर दिखा रहा है उसको अपन लाइन खींच के पहले से रख सकते हैं।
यस यस
अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए जो फोटोस आई थी उसको भी निकाल के दिखा देते हैं एक बार।
रख सकते हैं।
अभी यहाँ पर बहुत सारी फोटोज थी ना अपने पास, ये लो आपकी फोटो मिल गई। ये देखो, जैसे कि अपने को क्या देखने को मिल रहा है, मार्केट सुबह सुबह जब चालू हुआ तब दोनों तरफ आपने एक एक कॉल, एक सी और एक पी को ऐड कर लिया। आपको ट्रेड करनी है, आपने क्या किया, पचास point in the money call, in the money put को आपने दोनों तरफ ऐड कर लिया।
Yes sir.
जो भी ऐड करना चाहो आप ऐड कर सकते हो, स्ट्राइक प्राइस में कोई बंदिश नहीं है। अब आपने क्या देखा कि यहाँ सुबह नौ पच्चीस पे ये PREMIUM REVERSAL ऊपर के लिए दिखा रहा है, कितना दो सौ रुपये दिखा रहा है, है ना। और वहीं पर सुबह सुबह दो पच्चीस पर ये PREMIUM REVERSAL क्या दिखा रहा है, ये ऊपर के लिए एक सौ पचास पुट साइड का दिखा रहा है।
Yes sir. Yes sir.
अब हमको दोनों प्रीमियम के रिवर्सल सुबह सुबह पता है, स्टार्टिंग में भी होंगे, नौ पंद्रह नौ सोलह पर ही हमको पता चल जाएगा पहला रिवर्सल क्या है।
Yes sir.
लेकिन अपने को उस पर्टिकुलर रिवर्सल से कॉल लेना है कि नहीं लेना है, या पुट लेना है कि नहीं लेना है, ये कैसे डिसाइड करेंगे, क्या वो हमारा भी रिवर्सल है कि नहीं। मतलब इसने तो बता दिया कि अभी अगर ऊपर जाएगा तो इमीडिएट बॉटम से कितना प्रीमियम होगा, इसने ये बताया कि अगर इमीडिएट बॉटम होगा तो मार्केट ऊपर जाएगा, तो ये कॉल का प्राइस किस प्रीमियम से ऊपर जाएगा ये हमको बताया, और अगर नीचे गया तो किस प्रीमियम से नीचे मार्केट जाएगा और पुट का प्रीमियम ऊपर जाएगा ये हमको बता दिया।
Yes sir.
अब हमको ये देखना है क्या वो हमारा रेजिस्टेंस है कि हम पुट खरीद लें, क्या वो हमारा सपोर्ट है या कि हम कॉल खरीद लें, ये हमको देखना है, राइट।
Yes sir.
उसके साथ साथ ये भी है कि मान लो हम किसी वैल्यू का वेट कर रहे हैं ऊपर, मतलब यहाँ पर इस लाइन पर जाके मार्केट अभी करेंटली चल रहा है एक सपोर्ट पर, यहाँ से हम लोग पुट नहीं खरीद सकते, पर हम लोग ऊपर यहाँ से एक पुट खरीदने वाले हैं,
Right. Yes.
है ना। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, मार्केट अभी यहाँ चल रहा है और इस पर्टिकुलर वैल्यू का वेट कर रहे हैं, यही करते हैं हम लोग कि यहाँ से हम लोग पुट खरीदेंगे।
Yes. Yes sir.
तो उसी समय जब मार्केट यहाँ सपोर्ट के पास चल रहा होगा, वहाँ से हम कॉल भी नहीं खरीदते हैं, हम सिर्फ वेट कर रहे होते हैं रेजिस्टेंस से पुट खरीदने का। ऐसी बहुत सारी सिचुएशन आती है, है ना।
Yes sir.
तो ऐसे समय में आप क्या कर सकते हो कि अगर आप रिस्की ट्रेड ले सकते हो तो आपको कॉल का एक रिवर्सल दिखा रहा है, लिमिट प्राइस भी उसी जगह पे जहाँ पर मार्केट खड़ा है, और आपको पता है मार्केट यहाँ तक जा सकता है क्योंकि यहाँ से आपकी ट्रेड है और यहाँ तक जाने की पॉसिबिलिटी हमको कई बार पता होती है। तो हम लोग रिस्क क्या ले सकते हैं, जो भी कॉल का लिमिट प्राइस बता रहा है उसमें बैठ जाएँगे कहाँ तक के लिए, जब तक मार्केट यहाँ नहीं चला जाता है। ये रिस्क हम लोग क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं।
ले सकते हैं।
अभी समझ में आ गया रिस्क लेने की भी जगह। उसके अलावा जो PREMIUM REVERSAL है, हेलो मनीष जी क्या बोल रहे हैं, बोलिए।
हेलो जी, आपने हैंड रेस किया ना, इसीलिए मैंने पूछा।
सर देख ही रहे थे सर।
ठीक है, तो अभी समझ में आ गया प्रीमियम, प्रीमियम रिवर्सल समझ में आ गया आपको कैसे करना है काम।
अभी तो सर देख रहे
आपको जो सुबह सुबह वैल्यूज आ रही है उन पे लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उन्हीं वैल्यूज से रिवर्सल की ट्रेड लेने की कोशिश करनी है।
हाँ। हम्म,
जैसे देखो एक बार सुबह सुबह कल ये वाले प्रीमियम से रिवर्स नहीं हो पाया,
हाँ।
नहीं हुआ ना,
नहीं हुआ था।
नहीं नहीं।
उसके बाद वैल्यू चेंज हुई और ये वाला रिवर्सल जब आया तब भी मार्केट में अपने पास रिवर्सल था पुट का, मतलब मार्केट नीचे आने की ट्रेड थी अपने पास।
हाँ वो ट्रेड कंफर्म ट्रेड थी।
हम्म
हाँ, तो अपन ने ये लिमिट ऑर्डर देखा कि एग्जीक्यूट किया अगर, तो ये अपना पूरा प्रीमियम ऊपर चला गया। एक बार जाने की कोशिश किया, पर अगर यहाँ से बीस रुपए का अगर स्टॉप लॉस देखे ना इन द मनी का, तो वो हिट नहीं हो रहा था। मतलब
हाँ सर।
हम्म
बीस रुपए का स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, नीचे भी गया तो भी ऊपर चला गया। और नए रिवर्सल से अगर आपने मान लो ट्रेड मारी है तब तो फिर पूरे का पूरा प्रॉफिट मिल गया।
बिल्कुल।
तो हो सकता है यहाँ वाले में दस रुपये का एसएल काट जाए, ये भी हो सकता है, और ये वाले से दस रुपये का एसएल ना काटे।
हाँ सर।
तो आप छोटे एसएल लगाओगे तो ऐसे कई बार कट भी सकते हैं। उसका रीज़न होता है साइडवेज होना मार्केट का।
हम्म
साइडवेज हो जाएगा तो मार्केट में प्रीमियम डिके होते ही, तो अपने को पता है कितना डिके होगा, अब अपने को ये भी पता है। नहीं समझे?
सर फोर पॉइंट हम्म
मार्केट वही था, मार्केट रेजिस्टेंस के पास ही था और टाइम पास किया, गिरा तो नीचे ही, लेकिन क्या हुआ डिके, और डिके कितना हो रहा है मार्केट में अपने को ये पता चल गया।
हम्म हम्म हम्म,
एक सौ इकतीस की चीज डिके होके कितने की हो गई, एक सौ सोलह या पंद्रह रुपए के समथिंग की हो गई।
एक सौ पंद्रह।
तो यहाँ पर सिर्फ पंद्रह रुपए मार्केट नीचे गिरा है, बीस का किसी का एसएल होता तो वो हिट नहीं होता, बट पंद्रह रुपए का दस रुपए का हो जाता।
हाँ, नहीं होता।
तो अपने को क्या दिख रहा है?
जैसे सर फोर पॉइंट हाँ फोर पॉइंट जीरो के करीब चल रहा है, एक सौ चौबीस रुपये रिवर्सल प्राइस बता रहा है।
हाँ हाँ, तो फिर आप वो ले सकते हो उस प्राइस से।
अब थोड़ा सा अप अपसन जैसे फोर पॉइंट जीरो के ऊपर निकल गया मार्केट, वहाँ मतलब कैसे?
तो अगर ऊपर निकल ऊपर ऊपर निकल गया तो फिर आप ये देखो ना कि मान लो कॉल का जो प्रीमियम है, फिर आपको कॉल का प्रीमियम का लिमिट प्राइस चाहिए ना। ऊपर निकल गया, सपोर्ट लिया, अपन कॉल खरीदना है तो कॉल का लिमिट प्राइस भी ऊपर शिफ्ट होगा उसके साथ, ये गौर करना।
हम्म हम्म
ये नहीं हुआ तब मत लेना। इसने बहुत अच्छी चीज दिखाना चालू की है। अगर मार्केट के ऊपर जाना होगा तो ये प्रीमियम इंक्रीज होके ऊपर चले जाते हैं। देखा है कि नहीं बबलू भाई?
सर इसके ऐसा प्रोसेस है कि अगर पाँच पाँच रुपए ऊपर धीरे धीरे प्रीमियम आ रहा है, मतलब समझ लो कि बुलिशनेस आने वाली है मार्केट में।
जैसे ये अपना मान लो ये 4.0 को तोड़ दिया, आप अपन लोग कॉल खरीद लेते थे, पर अब अपने पास कॉल के लिए लिमिट प्राइस होगी। मतलब हाँ, ये 203 की चीज अपने आप 220 दिखाने लगेगी आपको, जहां पर खड़ा होगा मार्केट वहां का।
सर लिमिट प्राइस ऊपर आने लगती है। हाँ।
तो समझ जाओ अब आप ले सकते हो और आराम से स्टॉप लॉस लगा के बैठ जाओ।
हाँ।
और अगर ये वापस नीचे क्लोज करेगा तो ये भी प्रीमियम भी चेंज होके बताएगा कि हाँ अभी थोड़ी देर के लिए बियरिशनेस आ गई है, तो पुट की लिमिट आपको मिल जाएगी।
Yes sir. Yes sir.
हम्म,
और जब आप कंफ्यूज होने लगो कि सर ऊपर जाएगा कि नीचे, बहुत दिमाग खराब हो रहा, तो दोनों लिमिट पे ट्रेड मार के दोनों में से लगा के दस दस रुपए का छोड़ दो।
यही होता है।
एक एसएल हिट होगा और एक टारगेट दे देगा। ये भी हो रहा है, मैं एक दिन करके देखा था, ये भी हो रहा है। जैसे कंफ्यूजन हुई ना, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे करने लगा।
हाँ कल कल परसों सर जैसे परसों ऊपर निकल गया।
हाँ तो जब कंफ्यूजन जगह में कंफ्यूजिंग जगह में जब ये होना तो दोनों ट्रेड मार दो। इसने लिमिट दी, वो भी मार दो, इसने लिमिट दी, वो भी मार दो, दोनों में एसएल लगा के छोड़ दो। एक का एसएल एक का टारगेट।
अब परसों सर परसों जैसे सर ऊपर निकल गया कल वो नीचे आ गया।
हाँ तो, तो वही तो हुआ था ना कल, लेकिन वो प्रीमियम ऊपर नहीं गए थे कल, ये चीज आप गौर करना, कल प्रीमियम ऊपर नहीं गए थे कॉल के एक बार भी।
हाँ।
हाँ प्रीमियम हो गई।
अगर ऊपर जाते तो क्या करते अपन, पुट तो खरीद ही चुके हैं, कॉल
सर
हाँ।
कॉल भी खरीद लेते हैं।
इसीलिए तो इसी, सर इसीलिए तो हम कॉल कॉल नहीं खरीद रहे थे क्योंकि प्रीमियम तो जा ही नहीं रहे थे ना ऊपर।
हम्म,
हाँ इसीलिए अगर वो शिफ्ट होते ऊपर तो एक रिस्क हम ऊपर का भी डाल देते और नीचे की तो ट्रेड लगी ही है।
इसीलिए हम बैठे थे।
अब तो मैं जहाँ लगे चले जाओ, बस एक बार जाना चालू करो तो लौट के मत आना, ये बस मन में होना चाहिए। मतलब ऊपर जाओ तो ऊपर ही जाओ, नीचे जाओ, क्योंकि एक एसएल लगेगा और एक में बीस तीस मिल जाएँगे आपको।
ऊपर ही जाओ।
मतलब रिस्क रिवार्ड मैनेज ऑटोमेटिक हो जाएगा। जहाँ पर कंफ्यूजन होती थी ना, उससे बचने की भी ये दवाई है, समझ लो, बेहतरीन वाली वो भी।
हाँ। जैसे अपन एक सौ छिहत्तर पे लिया तो दो सौ चौंतीस पे अपन फिर एग्जिट कर देंगे उसको है ना?
हाँ सिंपल सी बात है।
या फिर और रखे रहे।
जैसे ये मान लो, अभी एक ऐसे ही समझने के लिए देखते हैं, अभी ये लिमिट प्राइस मान लो जहाँ खड़ा है वो रिवर्सल है अपना, एक रिस्की वाला रिवर्सल है, बट मान लिया कि ये ग्रीन कलर होता है और ये रिवर्सल है और हमको ट्रेड लेनी है, एक सौ छहत्तर पे ही खड़ा है मार्केट, हमने कॉल लिया, कॉल भी कहाँ से लिया, क्योंकि वो लिमिट और एलटीपी देखो सेम ही है, एक रुपए का अंतर है, तो एक दो रुपए का बफर ले सकते हैं।
हम्म। जी। सही में यार। हम्म हम्म।
हमने कॉल खरीद लिया, अब इसको एग्जिट कब करेंगे?
हाँ।
यहां पर देखो मार्केट क्या होगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो पुट वालों का लॉस होगा।
ऊपर जाए।
ऊपर जाने से किसका लॉस होता है?
हम्म।
मार्केट जब यहां से ऊपर जाएगा तो अगर पुट लिया होगा तो उसका लॉस होगा, इसका मतलब है पुट के प्रीमियम डिक्रीज होंगे।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो ये जैसे ही 110 या कोई भी प्रीमियम जो आप ट्रैक कर रहे हो उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का एलटीपी जब अपने रिवर्सल प्राइस के पास पहुंचेगा तब तक आप उस ट्रेड को होल्ड कर सकते हो। जैसे 110 कहां तक पहुंचे, चौरासी, क्योंकि चौरासी से रिवर्सल है, पर आपको पता है छियासी सतासी से भी आ सकता है, एक दो रुपए ऊपर से भी। तो जब 110 छियासी सतासी के पास पहुंचने लगे तब अपन स्टेट को क्या कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं। तो ये अपना क्या हो जाएगा, टारगेट का काम करेगा। समझ गए? क्योंकि इसका रिवर्सल कहाँ है पुट का, इस इस प्राइस से, तो इस प्राइस तक हम लोग उसको होल्ड कर सकते हैं।
और
ये हो गया तरीका अपना इसको देखने का।
हम्म।
तो इस option chain में अपने को क्या पता चल गया, रिवर्सल, एलटीपी कहाँ से रिवर्स होगा, अभी कितना चल रहा है, उस चीज में हम लिमिट ऑर्डर लगा के पहले से ट्रेड कर सकते हैं।
हाँ लगभग फुट
क्लियर?
फुट का ये एक सौ सत्तर वाला चौरासी समथिंग आए तो फिर अपन मतलब कॉल का एग्जिट कर
हाँ, जैसे यहाँ से मान लो अपनी कॉल की ट्रेड थी, अपने को डाइवर्जन भी मिल गया, रिवर्सल भी वही है, सब कुछ मिल गया, अपने को सब पता था, अपन ने कॉल खरीद ली। अब ये मान लो मार्केट में पुट एक रेजिस्टेंस भी होगा आपके पास जहां से नीचे करेगा, आपको पता है वो रेजिस्टेंस है 234। तो उस समय जब 234 जैसे ही मार्केट जाएगा तो अपना प्रीमियम कितना हो जाएगा 110 का, चौरासी पहुंच जाएगा।
चौरासी।
इसका मतलब जब तक ये चौरासी नहीं पहुंच जाता है आप होल्ड कर सकते हो प्रीमियम चार्ट को देखकर खाली।
और गिना यानी कि मतलब क्रॉस
हाँ वो आपका टारगेट हो गया, सिंपल सी बात है।
क्रॉस क्रॉस चेक कर लें कॉल और पुट से है ना मतलब।
दोनों दोनों चार्ट ऐड करके रखो ना, ये जैसे इन्होंने ऐड किया है दोनों चार्ट, वैसे आप दोनों चार्ट ऐड करके रखो तो आपको ये पता है ना कि ये वाला रिवर्सल कहाँ से आएगा।
हम्म
जैसे यहाँ से आपने कॉल की ट्रेड ले ली एक, तो आपको क्या पता है पुट का रिवर्सल यहाँ से है, तो जब तक मार्केट यहाँ पर आता है पुट का प्रीमियम, तब तक यहाँ कॉल में बैठे रहो।
हम्म हम्म हम्म, हाँ हाँ राइट।
अब आए समझ में?
जी जी बिल्कुल।
तो अब यहाँ पर्याप्त पैसा मिल रहा है तो ट्रेल करो, बुकिंग करो, वो सब आपके हाथ में है। कुछ लॉट बुक कर लिए, दो लॉट है तो एक बुक कर लिए, एक को ट्रेल कर रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं। कब तक? जब तक ये रिवर्सल की जगह पे ना जाए, क्योंकि पता है यहाँ पर आके फिर टारगेट में क्या हो जाएगा, ये रिवर्सल आने की पॉसिबिलिटी। और देखो मार्केट परेशान भी कहाँ किया, जहाँ पहला रिवर्सल था वहीं परेशान किया ना।
हम्म
अगर ये पैसा दिया भी तो देखो क्या करके दिया, जो पैसा आपको ऑलरेडी टारगेट पे मिल रहा था, ये टारगेट आया पहली बार जब, तो आपका देखो मार्केट का प्रीमियम 230 था, और अगर आप रुके रहते तो मार्केट देखो घुमाया, टाइम पास किया और 230 से क्या ही ज़्यादा दे दिया, पाँच रुपए।
हाँ। हम्म। दो सौ तीस।
पर आपका दिमाग पाँच रुपए में पूरा खा गया।
वो तो जो फर्स्ट।
तो क्या ये पाँच रुपए के लिए रुकना बनता है?
हाँ।
नहीं बनता ना।
हम्म।
तो देखो अपने को, अपने को एक प्रकार से क्या मिला प्रीमियम का, टॉप ही मिला ना, टॉप ही मान सकते हैं ना इसको, क्योंकि इसके बाद क्या क्या हुआ है मार्केट में, देखो आप अच्छे से देखो, कुछ हुआ?
नहीं बनता। बिल्कुल।
कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ।
साइडवेज टाइप।
और इतनी देर के बाद एक स्पाइक ही तो आया है, कौन प्रॉफिट बुक कर पाएगा इस स्पाइक में? बुक तो यही होगा, बुक तो नीचे ही होगा।
उसमें नहीं करता। ना ले पा ना ले।
मतलब यही आपका टॉप था, असलियत में देखे तो 230 ही टॉप था, क्योंकि बिक में क्या ही प्रॉफिट बुक कर लोगे।
वो तो सब पहली बार में पहली बार स्पाइक में जो मिल जाता वो रहता है।
देखो वाह भाई, और ट्रेल भी करोगे ना, ट्रेल भी करोगे तो क्या करोगे, यहाँ पर ले जाके छोड़ोगे, यहाँ छोड़ोगे, वो खाटेगा 230 के ही अंदर में आपको। तो पहली बार का टारगेट जो है वो बेस्ट था, ये भी हमको देखने को मिल गया।
हम्म।
और रिवर्सल भी था उस समय, ये भी देख लो आप, वो भी दिख रहा था हमको।
अब मार्केट सर चल भी नहीं रहा सही से, मतलब जैसा चलना चाहिए।
अब देखो, अब बात आती है Intraday में सेलिंग की।
<laughs>
हमने क्या देखा, एलटीपी से बाय के लिए ऑर्डर देख लिया, अपन देखेंगे सेलिंग। अब सेम चीज आप Intraday में कुछ लोग सेलिंग करना चाहते हैं तो उसको कैसे कर सकते हैं परफॉर्म, राइट, ये भी सीख लें। अब देखो, अभी यहाँ पर बात आती है एक बायर की, एक सेलर की। एग्जाम्पल अभी ये 950 का ले लेते हैं। 950 में यहाँ से कॉल बाइंग थी, वो पुट की बाय थी, रेजिस्टेंस के पास मार्केट खड़ा था, ठीक है। तो यहाँ से मार्केट अब गिरता तो पुट का प्रीमियम क्या होता है, इंक्रीज, राइट।
हाँ।
अब यहीं पर एक व्यक्ति पुट बाय करता है तो सेलर क्या करता है, सेलर कॉल को सेल करता है, सी को सेल करता है। अब देखो सेलर और बायर में क्या डिफरेंस आता है।
चल।
सेलर को क्या लगा, थोड़ा सा डिके डिके लगा, और बाद में मार्केट मान लो यहां से आपने ट्रेड लिया था तो 30 20 50 आपको 20 रुपए मिले, यही हुआ।
हम्म।
और ये टारगेट है, क्यों है? क्योंकि यहाँ पर देखो रिवर्सल है कॉल का, मतलब ये टारगेट है। तो आपने पहले डिके झेला, फिर आपका टारगेट आया। अब यहीं पर आती है बात, आपने इस पुट को बाय करने की जगह आपने कॉल को सेल कर दिया। कब? जब आपका ये यही है ना इनिशियल आपका स्टेज जहाँ से आप आप पुट खरीदने वाले थे यहाँ पर नौ पचास पे, यहाँ पर मार्केट आया और यहाँ से आपने कॉल को सी को क्या कर दिया, सेल।
हाँ।
अब देखो सी वाले को मुश्किल से दस रुपए का स्पाइक बस झेलना पड़ा है, वो भी वापस तुरंत नीचे आ गया।
चलो।
तो सी वाले को क्या है, थोड़ा सा ज्यादा प्रॉफिट मिल गया। उसके पहले मार्केट नीचे भी गिरा, ये भी सी वालों का फायदा हो रहा है।
हम्म।
और ये पूरा गिर गया तो देखो कहाँ से कहाँ तक गिरा, 225 से 190, लगभग पैंतीस रुपए आपने सेलिंग में यहाँ पर Intraday में कमा लिए, अगर आप पुट बाय ना करके कॉल को सेल करते तो। तो यहाँ पर अपन क्या कर सकते हैं, अगर सेलर है तो अपन पुट बाय ना करके क्या करेंगे, इसी पोजीशन को सेल कर देंगे। मतलब 230 पे हमने क्या कर दिया, इसको सेल कर दिया। अब आई बात समझ में, जो Intraday की सेलिंग करना चाहते हैं कैसे करेंगे, हमको वेट करना है किस चीज का, रेजिस्टेंस का और सपोर्ट का। रेजिस्टेंस पे आएगा तो सीई को सेल करना है और सपोर्ट पे आएगा तो पीई को सेल करना है। ये हो गई क्या हमारी Intraday की सेलिंग विद स्टॉप लॉस। क्यों स्टॉप लॉस? क्योंकि स्टॉप लॉस आप खुद देखो यहाँ अपनी वैल्यू के पास जब मार्केट आ रहा है, जैसे अपना अब मार्केट यहाँ से ऊपर जाने वाला है ग्यारह बाईस से,
Yes sir.
हम्म।
ये कंटिन्यूअस फॉल आया है, मतलब ये इसको अपन मान सकते हैं रेजिस्टेंस, यही है। तो यहाँ से हम लोग अब एक व्यक्ति क्या करेगा, इसका मतलब यहाँ से मार्केट सपोर्ट पर आया है, सपोर्ट पर आया तो ऊपर जाने की कोशिश किया।
हाँ।
अब ये सपोर्ट की ट्रेड लेने वाली थी तो बिल्कुल लेंगे अपन, तो सपोर्ट से अपन क्या बाय करते हैं, कॉल। अब इसी का उल्टा, अब अपन सेलिंग करने वाले थे तो अपन ये ना करके क्या करेंगे, ग्यारह बाईस पे पुट जहां पर टॉप पे होगा तो वो कहां पर होगा, यहां होगा एक सौ
कॉल पुट सेल कर देंगे।
पैंतालीस सैतालीस के आसपास, इसको हमने सेल किया। अब देखो बाद में स्पाइक भी आया तो भी कोई जितना ऊपर नहीं गया मार्केट, जितना बायर के लिए लॉस हो जाता है, ये फायदा सेलर को मिल जाएगा, डिके का लॉस इसको नहीं लगता है। अब यहाँ से बीस रुपए जोड़ दो, कितना होगा, एक सौ पचपन, एक सौ पैंसठ, ये एसएल खाया ही नहीं मार्केट ने, और देखो पूरा का पूरा प्रीमियम नीचे गिर भी गया। इमीडिएट अगर बुकिंग करना चाहते तो वो भी कर सकते थे, क्योंकि हमारे पास एक रिवर्सल था, तो यहाँ पर भी बुक कर सकते थे। तो ये क्या हो गई, Intraday की सेलिंग हो गई। तो अगर आपको बाय ना करके सेल करना है तो आप उसके अपोजिट साइड को क्या कर सकते हो, सेल। जैसे कॉल बाय करने की जगह पुट को सेल कर दिया। अभी समझ में आया मनीष जी?
जी जी सर। तो सेलिंग में मार्जिन तो बहुत ज्यादा लग जाता है।
खुश हो? अरे थोड़ा सा लगता है बस, सत्तर अस्सी हजार, कोई दिक्कत नहीं है।
देखो पूछा जा रहा था Intraday की सेलिंग तो मैंने बता दिया। कुछ लोग करते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप गौर करो सेलर की नज़रों से फिर देखना चालू करोगे तो वो परसेंट में देखना चालू कर देते हैं। अब सत्तर हज़ार में आपने एक लॉट लिया, बीस रुपये कमाया, पच्चीस दूनी पचास, मतलब पाँच सौ रुपये। अब वो परसेंट में देखेंगे सत्तर हज़ार का कितना परसेंट है। अपन परसेंट में नहीं देखते, अपन बायर लोग हैं, अपने को डबल टेबल चाहिए।
हम्म, हम्म, <laughs> और क्या।
तो अब पाँच सौ सत्तर हज़ार का कितना परसेंट है बताओ।
सत्तर हजार का पाँच सौ रुपये बहुत ही कम है सर।
चलो मैं इसको अलग तरीके से देखना बताता हूँ। एक लाख रुपए अगर अपन बैंक में डालते हैं तो पाँच सौ रुपये वो मंथली ब्याज मिलता है उसमें, डाल के देखना, पाँच सौ रुपये मंथली ब्याज मिलता है।
हम्म।
तो ये तो अपने को डेली दे रहा है ना, <laughs>
हाँ हाँ।
तो ज़्यादा हो गया ना।
हम्म।
तो अपने को बाई की जगह क्या कर सकते हैं, सेल उसी के थ्रू। अब इसको चार्ट पे भी देख लो सेलिंग को, जैसे मार्केट यहाँ पर आया, ये क्या है बबलू जी, रेजिस्टेंस है 234, तो यहाँ पर हम कॉल को क्या कर देंगे, सेल Intraday की सेलिंग के लिए 130 आएगा तो पुट को सेल कर देंगे Intraday की सेलिंग के लिए।
Yes sir. Sir.
प्रीमियम क्या रहेगा वो आपके सामने रखे हुए हैं। जब 130 आएगा तब कॉल को सेल कर रहे हैं, वो पुट को सेल कर रहे हैं, तो उसका प्रीमियम क्या होगा वो हमको पता रहेगा, राइट। पुट का प्रीमियम इस साइड लिखा है, कॉल का प्रीमियम इस साइड लिखा हुआ है, तो उस प्रीमियम से हम लोग लिमिट ऑर्डर लगा के सेल ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये हो गया सेल करने का तरीका। अभी समझ में आ गया, अब तो कोई डाउट नहीं ना, इतने धीरे से दस बार रिपीट करके बताया हूँ। एक बार फिर से जाते जाते रिपीट, हमारे एरिया पे मान लो ये सपोर्ट, इस साइड का एरिया सपोर्ट होता है, इस साइड का एरिया रेजिस्टेंस होता है। सपोर्ट से हम लोग कॉल बाय करते हैं, रेजिस्टेंस से हम लोग पुट बाय करते हैं। जब हम पुट बाय करेंगे तो उसका प्रीमियम कितना होगा हमको इस साइड में दिखाई देगा, और कॉल बाय करेंगे तो कितना प्रीमियम होगा कॉल के सेक्शन में दिखाई देगा, लिमिट प्राइस। सिंपल, जाते जाते एक बार और यहाँ पर इसको रिपीट कर देते हैं। अब बंद करते हैं इसको।